bahujan samaj party की सुप्रीमो बहन कुमारी mayawati को ये कहा जा रहा था कि बहुत जल्द ही INDIA गठबंधन में शामिल हो जाएगी और जो उनकी शर्त है उनको मान ली जाएगी। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी और अहम खबर आपके लिए लेकर आया हूं। दोस्तों, अभी अभी कुछ मिनट पहले ट्वीट आया है बहन कुमारी mayawati का, जिन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि किसी भी वो गठबंधन के साथ अलायंस नहीं करेगी। बाकी मैं कुछ कहूँ उससे पहले आप देखिए कि mayawati का अब तक का सबसे बड़ा जो है INDIA गठबंधन और एनडीए गठबंधन पर अब ट्वीट आया है। तो देखिए कुछ मिनट पहले ही बहन कुमारी mayawati का ट्वीट आया है और एक ट्वीट को उन्होंने चार पार्ट्स में जो है आ, लिखी है। देखिए पहले नंबर पर वो लिखती हैं, एनडीए व INDIA गठबंधन अधिकतर गरीब विरोधी, जातिवादी, सांप्रदायिक, धनसेठ समर्थक व पूंजीवादी नीतियों वाली पार्टी है, जिनकी नीतियों के विरुद्ध bsp अनवरत संघर्षरत है और इसलिए इनसे गठबंधन करके चुनाव लड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अतः मीडिया से अपील है, नो फेक न्यूज प्लीज। देखिए लगातार मेन स्ट्रीम मीडिया में ही ये खबरें चल रही थी और सबसे पहले जी न्यूज ही इस खबर को चलाया था कि बहन कुमारी mayawati जो है उत्तर प्रदेश में 40 सीटें मांग रही है और 40 सीटें पर अगर bsp को लड़ने का मौका मिलता है तभी वो INDIA गठबंधन में जाएगी। लेकिन सीधे तौर पर mayawati का ये ट्वीट स्पष्ट कर दिया कि जो है ये जो खबर चल रहा है बिल्कुल ये फर्जी खबर है। अब देखिए दूसरे नंबर पर बहन कुमारी mayawati का ट्वीट है, bsp विरोधियों के जुगाड़ जोड़ तोड़ से ज्यादा समाज के टूटे बिखरे हुए करोड़ों उपेक्षित को आपसी भाईचारा के आधार पर जोड़कर उनके गठबंधन से सन 2007 की तरह अकेले आगामी लोकसभा तथा चार राज्यों में विधानसभा का आम चुनाव लड़ेगी। मीडिया बार बार भ्रांतियां न फैलाए। तो देखिए कि कहा रहा है कि जिस तरीके से 2007 में बहन कुमारी mayawati जो है चुनाव लड़ी थी और बम्पर वोट से जीती थी, उसी तरीके से चाहे विधानसभा का चुनाव हो या चाहे 2024 के लोकसभा का चुनाव हो, ये चुनाव जो है bahujan samaj party बिना किसी पार्टी के अलायंस से है अकेले जो है लड़ेंगी। उसके बाद देखिए तीसरे नंबर का ट्वीट है बहन कुमारी mayawati का, वैसे तो bsp से गठबंधन के लिए यहाँ सभी आतुर हैं, किंतु ऐसा न करने पर विपक्षी द्वारा खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे की तरह भाजपा से मिली भगत का आरोप लगाते हैं। इनसे मिल जाए तो सेकुलर, न मिले तो भाजपाई, यह घोर अनुचित है तथा अंगूर मिल जाए तो ठीक वरना अंगूर खट्टे है की कहावत जैसी ये साबित हो रही। तो देखिए कि किस तरीके से बहन कुमारी mayawati ने कहा है कि अगर हम उनके साथ यानी INDIA गठबंधन में चली जाएंगी, चली जाती हूँ तो लोग हमको जो है बहुत अच्छा मानेंगे और हमारी बहुत ही बड़ाई करेंगे, लेकिन जब मैं INDIA गठबंधन में नहीं जाऊंगा तो वही हाल है कि अगर अंगूर मिल गया तो मीठा है और नहीं मिला तो खट्टा है। तो बहन कुमारी mayawati ने जो है कहावत के तौर पर भी जो है INDIA गठबंधन को अपनी पूरी बात जो है बता दी है। देखिए कि चौथे नंबर का सबसे आखिरी और अंतिम ट्वीट और अहम ट्वीट है।
चौथे नंबर ट्वीट पर कहती हैं बहन कुमारी mayawati, इसके अलावा bsp से निकाले जाने पर सहारनपुर के पूर्व विधायक कांग्रेस व उस पार्टी के शीर्ष नेताओं की प्रशंसा से व्यस्त है, जिससे लोगों में यह सवाल स्वाभाविक है कि उन्होंने पहले यह पार्टी छोड़ी क्यों और फिर दूसरी पार्टी में गए ही क्यों, ऐसे लोगों पर जनता कैसे भरोसा करे। तो देखिए कि अब तक का सबसे बड़ा अपडेट है कि बहन कुमारी mayawati जो bahujan samaj party के अध्यक्ष हैं और लगातार उनसे संबंधित एक खबरें वायरल हो रही थी कि बहुत जल्द ही बहन कुमारी mayawati जो मुंबई में बड़ी बैठक होने वाली है, जो 31 अगस्त से 1 सितंबर तक होने वाली है, उस बड़ी बैठक में उस महागठबंधन और उस INDIA गठबंधन की एक हिस्सा बहन कुमारी mayawati बनेंगी। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि बहन कुमारी mayawati ने अभी अभी कुछ मिनट पहले ही ट्वीट करके यह स्पष्ट कर दिया है कि वो न तो एनडीए के साथ है और न ही INDIA गठबंधन के साथ है। और जिस तरीके से 2007 में bahujan samaj party अकेले चुनाव लड़कर जो है जो चुनाव जीतने का काम की, उसी तरीके से वो चाहे विधानसभा का चुनाव जो चार पांच राज्यों में हो या चाहे 2024 का लोकसभा इलेक्शन हो, बिना किसी दल के साथ अलायंस किए बिना, किसी बिना किसी पार्टी यानी INDIA गठबंधन में जाने के बिना जो है बहन कुमारी mayawati जो है चुनाव लड़ेंगी। और एक बात और भी कहा जा रहा था कि थर्ड फ्रंट शायद बहन कुमारी mayawati बनाएंगी और जितनी पार्टियों का अलायंस एनडीए और INDIA गठबंधन में नहीं हुआ वो पार्टी जो है जो है बहन कुमारी mayawati के इस थर्ड फ्रंट में शामिल होगी। लेकिन इस ट्वीट से बहन कुमारी mayawati ने स्पष्ट कर दिया है कि बहन कुमारी mayawati जो है न तो एनडीए में है और न ही INDIA गठबंधन में जा रही हैं और न ही बहन कुमारी mayawati जो है कोई थर्ड फ्रंट ही बना रही हैं। तो बहन कुमारी mayawati ने ट्वीट करके स्पष्ट कह दिया है कि bahujan samaj party पूरे देश में चाहे विधानसभा का चुनाव हो और चाहे लोकसभा का चुनाव है, 2007 के ही तर्ज पर लड़ने का काम करेगी। इसलिए जो आ, उनके बारे में जो मेन स्ट्रीम या मेन स्ट्रीम में खबर चल रही है, जो फर्जी खबर चल रही है, उन्होंने न्यूज़ चैनल से अपील की है कि प्लीज़ ऐसी फेक खबर और फर्जी खबर ना चलाएं। और इससे कुछ दिन पहले ही, अभी दो दिन पहले ही बहन कुमारी mayawati ने जातिवादी और मनुवादी मीडिया को के बारे में जो है ट्वीट करके जानकारी दी थी और इस मसले में अभी बहन कुमारी mayawati ने स्पष्ट करते हुए कहा है कि वो किसी भी दल के साथ अलायंस नहीं करेंगे किसी भी शर्त पर, और जो फर्जी खबर चला रहे हैं उनके भी ये नसीहत बहन कुमारी mayawati दी है। वैसे दोस्तों तमाम बहन कुमारी mayawati के दल में शामिल होने की बात हो रही थी और कहा जा रहा था कि बहुत जल्द ही बहन कुमारी mayawati जो है अन्य दलों के साथ जो है INDIA गठबंधन में शामिल हो सकती है, क्योंकि बहन कुमारी mayawati के शर्त को अब जो है INDIA गठबंधन मानने वाला है। तो देखिए बहन कुमारी mayawati ने साफ तौर पर स्पष्ट कर दिया है कि वे जो है चाहे लोकसभा का चुनाव हो चाहे विधानसभा का चुनाव हो, सिर्फ अकेले ही लड़ेगी बिना किसी पार्टी के साथ अलायंस किए बगैर। वैसे बहन कुमारी mayawati के इस जो कदम है इसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए, और वीडियो Jantantra Khabar के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। बाकी मैं नरेंद्र बसंत हूँ, कैमरे पर साथी हैं एडिटर हरेंद्र बसंत जी। बहुत बहुत धन्यवाद।